सच पूरा हो तो तकलीफ देता है और सच आधा हो तो और भी ज़रा तकलीफ देता है हेलो दोस्तों, आज की कहानी सच और आधि सच की एक नाविक दस साल से एक ही जहाज पर काम कर रहा था एक रात वो शराब के नशे में धूत हो गया ऐसा पहली बार हुआ था जहाज के कैप्टन ने इस घटना को रेजिस्टर में इस तरह दर्ज किया नाविक आज रात नसे में धुत था नाविक ने ये पढ़ ली, वह जानता था कि इस वाकिसे उसकी नौकरी पर बुरा आसर पड़ेगा इसलिए वह कैप्टन के पास गया और माफी मांगी लेकिन कैप्टन ने ऐसा करने से मना कर दिया और कहा मैंने जो कुछ भी रेजिस्टर में दर्ज किया है वही असली सच है अगले दिन रेजिस्टर भढ़ने की बारी नाविक की थी उसने लिखा आज की रात कैप्टन ने सराब नहीं पी अगले दिन कैप्टन ने उसे पढ़ा और नाविक से कहा इस वाकिको वह यादो बदल दे अत्वा पूरी बात लिखने के लिए आगे कुछ और लिखे क्योंकि जो लिखा गया है उससे जाहिर होता है कि कैप्टन हर राद सराप कीता है नाविक ने कैप्टन से कहा कि उसने जो कुछ भी लिखा है वही सच है दोनों बाते सही थे लेकिन दोनों से जो संदेश मिलता है वो एकदम भड़काने वाला है सच का तरीका बदल कर कहने से दो बाते होती है इसे हमारी बात का असर कम होता है और हमारी यह एक तरह की बुरी आदत है कुछ लोग बात को बिना सच जाने ही विश्वास कर लोता है तो दोस्तों हम किसी की भी बात सुनकर किसी बात कर निर्ने ना ले पहले पूरी बात को सुन, फरक ले तभी किसी को कोई निर्ना सुनाए क्योंकि सुनी हुई बात और लिख्युई बात में बहुत फर्क होता है और आखों देखी बात कुछ और होती है पहले दोलों तरफ की बाते सुने तभी कोई निर्ना ले तो दोस्तों कैसी लगी आज की कहानी लीज मुझे बताए, और पने दियां रखी, बाई!